हे गाइस, तो चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 9.6 के सभी सवालों को, ठीक। तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है निम्नलिखित अवकल समीकरणों को हल कीजिए, ठीक। यहाँ पर आपको अवकल समीकरण दिए गए हैं, इनको आपको सॉल्व करना है। अब इनको सॉल्व कैसे करना है, यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लगेगा वो लगेगा होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन का, ठीक। होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन होता क्या है, अगर आपको नहीं पता है कैसे इस प्रकार के सवाल लगाए जाते हैं, तो इसके पहले मैंने इसका बेसिक जो कॉन्सेप्ट है उसको मैंने बताया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहां से जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। और जिन्होंने अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप लोग उस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि अगर आप उसको देख लेंगे तो आपको इन सभी सवालों को लगाना आ जाएगा, ठीक। तो I hope आपने देख लिया होगा। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो देखो ये हमारा सवाल नंबर एक है और यहाँ पर लिखा है y square d x plus में x square minus x y plus में वाई स्क्वायर डी वाई, ठीक। अब देखो इसको हमको सॉल्व कैसे करना है, यहाँ पर सबसे पहले हम आपको, आपको उस वीडियो में मैंने बताया था कि आपको सबसे पहले जो सवाल लिखा हुआ है उसको आपको d y by d x के रूप में लिख लेना है, ठीक। तो सबसे पहले इसको हम d y by d x के रूप में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, यहाँ पर ऐसा करते हैं, इसको हम लोग उधर भेज देते हैं, ठीक। जब इसको हम लोग उधर भेज देंगे तो यहाँ पर बचेगा सिर्फ ये बचेगा, तो हो जाएगा x square minus x y और प्लस में वाई स्क्वायर हो जाएगा और ये लिखा डी वाई, ठीक। इसको इधर भेजेंगे तो हो जाएगा माइनस का वाई स्क्वायर और ये बन जाएगा डी एक्स, ठीक। अब देखो हमें करना क्या है, हम ये जो है ना यहाँ पर ये इसको हम लोग इधर भेज देंगे। जब हम लोग इसको इधर भेज देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा डी वाई, देखो यहाँ पर ये गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में है, ठीक। तो और यहाँ पर जो डी एक्स है ये भी देखो गुणा में है, तो ये इधर इस, इसको इधर भेजेंगे तो हो जाएगा भाग में, ठीक। तो हो जाएगा d y by d x बराबर में माइनस का वाई स्क्वायर और बटे में ये हो जाएगा x square minus x y plus में वाई स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हमें करना क्या है, यहाँ पर हमें मान लेना है, माना y बराबर में we x, ठीक। तो यानी कि होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन जितने भी होते हैं इनमें आपको करना क्या होता है, जब d y by d x के रूप में लिख लेना आपको सवाल, उसके बाद आपको y बराबर we x मानना है, ठीक। सभी सवालों में ऐसा ही करना है। अच्छा, इसको हम जानेंगे कैसे कि होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो होमोजीनियस को हिंदी में बोलते हैं समघाती। समघाती का मतलब होता है जिसके सभी घात समान हो, ठीक। तो यहाँ पर देखो इसको अगर हम देखें तो वाई स्क्वायर में इसका घात कितना है, टू है, इसका भी घात टू है और इसका भी घात टू है। अगर या देखो यानी एक्स का घात एक है, इस वाई घात एक है, तो एक एक कितना हो जाएगा दो, यानी इसका भी घात दो है, इसका भी घात दो है, इसका भी घात दो, इसका भी घात दो, तो सबका घात समान है, इसलिए ये क्या है, समघाती अवकल समीकरण, ठीक। आप समझ गए ना। तो अब समघाती अवकल समीकरण को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हमें y बराबर we x मानना है, मानना है, ठीक। अब मानने के बाद यहाँ पर इसका हम लोग अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा d y by d x और बराबर में देखो इसको मानेंगे फर्स्ट, इसको मानेंगे सेकंड, तो यहाँ पर पहला छोड़ देंगे, दूसरे का अवकलन करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक, ठीक। उसके बाद प्लस में अब यहाँ पर दूसरे को हम लोग छोड़ देंगे, इसका जब अवकलन करेंगे एक्स के सापेक्ष तो हो जाएगा डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर हो गया हमारा वी का नाम बी हो जाएगा, मतलब v plus में यक्स डी बी बटे में डी एक्स ये बन जाएगा। अब हमें करना क्या है, d y by d x के रूप में हमें इसको लिखना है और y के स्थान पर we x लिखना है, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, जब यहाँ पर रखेंगे देखो d y by d x यहाँ पर, तो यहाँ पर लिख देंगे हम लोग v plus में यक्स डी बी बटे में डी एक्स हो जाएगा, ठीक, बराबर में यहाँ पर क्या है वाई वाई के स्थान पर क्या रखना है हमें we x रखना है, ठीक। तो यहाँ पर स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लगा देंगे तो माइनस का वी स्क्वायर और यक्स स्क्वायर हो जाएगा, और बटे में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये यक्स स्क्वायर लिखा है, यक्स स्क्वायर के स्थान पर यक्स स्क्वायर ही रखना है, सिर्फ वाई के स्थान पर हमें we x रखना है, ठीक। तो यहाँ पर जाएगा माइनस का यक्स और यहाँ पर y था, y के स्थान पर लिख देंगे we x plus में फिर वाई स्क्वायर है तो यहाँ पर जाएगा, आ, देखो y के स्थान पर हम लोग जब रखेंगे we x square करेंगे तो we square और यक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। अब हमें करना क्या है, देखो ये यक्स ये यक्स, यक्स स्क्वायर नीचे बन जाएगा, यहाँ पर यक्स स्क्वायर बन जाएगा, मतलब अब हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पर हम लोग यक्स स्क्वायर कामा ले लेंगे, ठीक। तो हो जाएगा डी बी बटे में डी एक्स बराबर में ये हो जाएगा माइनस का वी स्क्वायर यक्स स्क्वायर, और यहाँ पर जब यक्स स्क्वायर हम लोग कामा लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो इसके स्थान पर यक्स स्क्वायर था तो यहाँ पर कामा ले लिया तो एक बचेगा माइनस, यहाँ पर ये यक्स ये यक्स मिलाकर यक्स स्क्वायर बन जाएगा तो ये भी कामा हो गया तो यहाँ पर वी बचेगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर यक्स स्क्वायर चला गया तो यहाँ पर प्लस का वी बचा है, ठीक, ये हो जाएगा। तो ये यक्स स्क्वायर ये यक्स स्क्वायर कट जाएगा ना। अब यहाँ पर हम लोग ये जो v है ना, इस v को इधर भेज देंगे। जब v को इधर भेजेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा डी वी बटे में डी एक्स बराबर में यहाँ पर हो जाएगा माइनस का वी स्क्वायर और बटे में वन माइनस we plus में वी स्क्वायर माइनस का वी बन जाएगा, ठीक। अब इसके नीचे एक मानकर इसको तिर्यक गुणा करके इसका हर बराबर करेंगे। जब तिर्यक गुणा करेंगे यहाँ पर तो जाएगा माइनस का वी स्क्वायर और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो वी एक नाम वी बन जाएगा। ये माइनस यहाँ पर लगा है इसलिए सब क्या हो जाएंगे, ये वाला मतलब इसका जो चिन्ह है सब बदल जाएंगे, ठीक। तो देखो ये प्लस में था तो ये देखो माइनस में हो गया। अब इस v को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा प्लस का we square और उसके बाद जब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का we cube बन जाएगा, ठीक। और बटे में क्या हो जाएगा, बटे में नीचे नीचे गुणा करेंगे तो हो जाएगा वन माइनस we plus में वी स्क्वायर, ठीक। यहाँ पर देखो मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ हर बराबर किया है। अब देखो ये प्लस में है ये माइनस में है, कट जाएगा, सिर्फ यहाँ पर ये ऊपर वाला बचेगा, ठीक। तो यानी कि ये बन जाएगा हमारा यक्स डी वी बटे में डी एक्स बराबर में ये बचेगा हमारा माइनस का वी और माइनस का we cube ये बचा है, और बटे में वन माइनस we plus में we square है, ठीक, ये है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस तिर्यक यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। देखो इसको हमें क्या करना है, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देना, ठीक, तिर्यक मल्टीप्लाई करना है, तो ये ऊपर हो जाएगा और ये नीचे हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर इस डी एक्स को इधर मल्टीप्लाई करेंगे, यक्स देखो गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, ठीक। तो यानी कि ये जो बन जाएगा इसको जब इधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस we plus में we square और बटे में यहाँ पर इसको तिर्यक गुणा कर देंगे तो नीचे बन जाएगा, तो हो जाएगा माइनस का वी और माइनस का we cube है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर है डी वी, बाकी डी एक्स को इधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा हमारा डी एक्स और यहाँ पर एक्स क्या गुणा में है तो इधर आ जाएगा भाग में, तो ये हो जाएगा एक बटा यक्स। समझ गए ना। अब दोनों तरफ हम लोग समाकलन कर देंगे, तो यहाँ पर आप लिख देना दोनों तरफ समाकलन करने पर, जब हम लोग यहाँ पर समाकलन करेंगे तो अब देखो इसके आगे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। देखो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, माइनस कामा ले लेंगे, ठीक। यहाँ पर सिंपल सा माइनस जब कामा ले लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा माइनस, और बाकी यहाँ पर देखो इस एक को इस we square को इसको एक साथ ही लिख लो, ठीक, थोड़ा सा भी काम आ जाएगा इसलिए यहाँ पर हो जाएगा, और उसके बाद ये हो जाएगा हमारा माइनस का भी है, ठीक है, वही चीज़ सिर्फ मैंने इसको आ, मतलब अगल बगल किया, ठीक। अब यहाँ पर बटे में यहाँ पर जब माइनस कामा ले लेंगे और माइनस कामा ले लेंगे तो यहाँ पर ये माइनस कामा ले लिया, ठीक, तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा, और यहाँ पर वी कामा ले लो, तो जब वी कामा ले लेंगे तो यहाँ पर इसके स्थान पर एक बचेगा, बाकी यहाँ पर माइनस कामा ले लिया तो प्लस हो जाएगा ना, तो ये बी कामा भी ले लिया। अब यहाँ पर एक हो गया, यहाँ पर प्लस में we square हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारा डी बी बटे में एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो इसको हम लोग यहाँ से इस माइनस के स्थान पर इसको अलग अलग करेंगे, ठीक। जब अलग अलग करेंगे तो हो जाएगा वन प्लस में we square और बटे में यहाँ पर हो जाएगा वी और वन प्लस में we square हो जाएगा, और ये बन जाएगा डी बी और माइनस में यहाँ पर हो जाएगा हमारा वी बटे में वी और उसके बाद वन प्लस में we square और ये बन जाएगा डी बी बराबर में एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ से वी से ये कट गया और इससे ये कट गया, ठीक, इसीलिए हम लोग हमने यहाँ पर कहा था कि यहाँ पर we square को इसके साथ कर लो, ठीक, ताकि यहाँ पर कट जाए। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो ये माइनस था तो ये वाला जब माइनस यहाँ पर खुलेगा तो ये प्लस बन जाएगा, ठीक। बाकी ये यहाँ पर देखो एक बटा ऊपर बचा क्या बचा, ये बचा माइनस का एक बटा वी और डी बी हो गया, और यहाँ पर प्लस में एक बटे में वन प्लस में we square और डी बी यहाँ पर बचा, यहाँ पर जाएगा एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो अब यहाँ पर हम लोग जब इसका हम लोग समाकलन करेंगे तो यहाँ पर इसका जो समाकलन हो जाएगा लॉग यक्स बन जाएगा, ठीक। बाकी बराबर में क्या लिखा है, देखो इसका हम लोग करेंगे तो हो जाएगा माइनस का लॉग we हो जाएगा, और यहाँ पर जब हम लोग इसका समाकलन करेंगे तो यहाँ पर इसका हो जाएगा टेन इनवर्स और ये बी बन जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर लॉग सी एक कांस्टेंट जोड़ देंगे, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, v का वैल्यू रखेंगे, देखो तो हमने शुरू में क्या माना था, y बराबर we x माना था, तो v का वैल्यू जब निकालेंगे तो यहाँ पर x गुणा में इसको इधर कर देंगे, जाएगा y बटे में v, तो v का वैल्यू y बटे में x आ गया, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर रख देंगे तो यहाँ पर बन जाएगा हमारा, और यहाँ पर जाएगा लॉग एक्स, और यहाँ पर जो v है इसका वैल्यू रखेंगे तो ये हो जाएगा y बटे में x plus में tan inverse और ये हो जाएगा y बटे में यक्स प्लस में लॉग सी बन जाएगा, ठीक। अब देखो ये माइनस में है, इसको उधर भेज दो, ठीक, बाकी और ये लॉग जो सी है ये प्लस में है, इसको उधर भेज देंगे तो माइनस बन जाएगा, ठीक है, बन जाएगा लॉग यक्स और प्लस का लॉग और ये हो जाएगा y बटे में यक्स माइनस में लॉग सी बराबर में tan इनवर्स वाई बटे में यक्स, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, आ, ये देखो दोनों गुणा में हो जाएंगे, बाकी ये भाग में हो जाएगा, ठीक, दोनों गुणा में हो जाएंगे तो बन जाएगा लॉग वाई बटे में यक्स है इंटू में यक्स बन जाएगा और बाकी ये हो जाएगा माइनस का लॉग सी बराबर में tan इनवर्स वाई बटे में यक्स, ठीक। अब यहाँ पर देखो यक्स यक्स कट जाएगा, सिर्फ लॉग वाई बचेगा, ठीक, बाकी ये दोनों क्या हो जाएंगे, भाग में हो जाएंगे क्योंकि ये माइनस यहाँ पर है, तो हो जाएगा वाई बटे में सी, तो और यहाँ पर हो जाएगा हमारा tan इनवर्स वाई बटे में यक्स बन जाएगा, ठीक, बस ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये y बटे में c कैसे हो गया, आप सूत्र पढ़े होंगे ना कि लॉग अगर m बटे में n होता है तो वो बन जाता है हमारा लॉग m माइनस में लॉग n बन जाता है, ठीक। तो इसलिए यहाँ पर हो गया, देखो जहाँ पर लॉग m माइनस में लॉग n इस प्रकार से हो उसको हम बटे में ऐसे लिख सकते हैं, तो यहाँ पर ये बन जाएगा, ठीक, उससे मतलब भाग में हो जाता है जब माइनस में होते हैं लॉग दोनों में, तो वही चीज़ यहाँ पर देखो, इसको m मान लो, इसको n मान लो, तो वही यहाँ पर हो गया लॉग m बटे में n, ठीक। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर दो है, यहाँ पर हमें करना, यहाँ पर भी वैसे ही करना जैसे उस सवाल में किया था। तो यहाँ पर इसको हम लोग इधर भेज देंगे तो ये बन जाएगा हमारा यक्स वाई प्लस में यक्स स्क्वायर और डी वाई बराबर बन जाएगा माइनस का वाई स्क्वायर और बन जाएगा डी एक्स, ठीक। बाकी हम लोग क्या करेंगे, इसको इधर भेज देंगे, डी एक्स को इधर भेज देंगे, तो ये बन जाएगा D Y by D X, क्योंकि डी एक्स यहाँ पर गुणा में था, और यहाँ पर जाएगा माइनस का वाई स्क्वायर, ये गुणा में था, इसका इधर आ जाएगा भाग में, तो यक्स वाई प्लस में यक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। अब देखो ये भी समघाती है, समघाती का मतलब होता है कि होमोजीनियस है। होमोजीनियस वाले सवाल कैसे लगाते हैं, देखो यक्स स्क्वायर, इसमें भी स्क्वायर है, इसमें भी स्क्वायर, इसमें भी इसका भी घात दो है, ठीक, तो सबका समान घात यानी समघाती है, मतलब होमोजीनियस है। तो यहाँ पर हम लोग मानेंगे, अब होमोजीनियस वाले सवाल लगाने के लिए हम y बराबर we x मान लेते हैं, ठीक। अब बाकी यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका अवकलन करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा हमारा d y by d x बन जाएगा, तो हो जाएगा v प्लस में यक्स डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, आ, मतलब d y by d x के स्थान पर इसको रखेंगे तो यहाँ पर जाएगा we x plus में डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा। बाकी यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस यहाँ पर हो जाएगा माइनस और वी यानी कि इसके स्थान पर लिखेंगे हम तो हो जाएगा यक्स स्क्वायर वी स्क्वायर, ठीक। और उसके बाद में बटे में यहाँ पर यक्स है, उसके बाद वाई है, तो वाई के स्थान पर we x रखेंगे, प्लस में यक्स स्क्वायर है, ठीक। तो यहाँ पर ये भी यक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो यक्स स्क्वायर यहाँ पर कामा ले लेंगे, ठीक, जैसे उसमें किया था। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम तो यहाँ पर देखो v बचेगा और प्लस में वन बचेगा, ठीक। ये यक्स स्क्वायर से यक्स स्क्वायर कट जाएगा, तो यहाँ पर जो हो जाएगा हमारा यक्स और डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा और बराबर में देखो ये जो बी है ना इसको इधर भेज दो तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का वी स्क्वायर पहले से था और बटे में we plus में वन है और माइनस का वी इधर भेज देंगे, ठीक। बाकी तिर्यक गुणा करेंगे तो हो जाएगा माइनस का वी स्क्वायर और जब इसमें गुणा करेंगे तो ये माइनस लगा इसलिए दोनों का चिन्ह बदल जाएगा, ठीक है, हो जाएगा माइनस का वी स्क्वायर माइनस we बन जाएगा, ठीक, और बटे में हो जाएगा we plus में वन हो जाएगा। अब यहाँ पर ये सॉरी वी स्क्वायर कटेगा नहीं, ये दोनों जुड़ जाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का टू बी स्क्वायर, ठीक, और फिर यानी ये हो जाएगा यक्स डी बी बटे में डी एक्स बराबर में यहाँ पर हो जाएगा माइनस का टू बी स्क्वायर और उसके बाद माइनस का वी बन जाएगा और बटे में we plus में वन बन जाएगा, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर माइनस का we comma ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा हमारा टू बचेगा और वी बचेगा प्लस में इसके स्थान पर एक हो जाएगा, ठीक। बाकी बटे में यहाँ पर हो जाएगा v plus में यक्स। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको तिर्यक गुणा करके, जैसे उस सवाल में क्या था ना, तिर्यक गुणा करके इसको इधर भेज देंगे, इसको इधर भेज देंगे, बाकी यक्स और डी एक्स इसको एक तरफ कर देंगे, ठीक। तो यानी v वाला डी वी की तरफ कर देंगे और यक्स वाला यक्स की तरफ कर देंगे। तो यहाँ पर इसको भेजेंगे तो हो जाएगा v plus में वन हो जाएगा और बटे में ये हो जाएगा हमारा v और उसके बाद टू we plus में वन हो जाएगा, डी बी हो जाएगा बराबर में, और यहाँ पर क्या हो जाएगा डी एक्स इधर भेज देंगे, बाकी एक्स हो जाएगा इधर भाग में, ये हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो माइनस लगा है ना, यहाँ पर माइनस लगा दो, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, दोनों तरफ हम लोग समाकलन कर देंगे सिंपल सा। तो अब यहाँ पर समाकलन कैसे करेंगे, यहाँ पर प्लस में एक है, ठीक। अब देखो इसको आंशिक भिन्न से आ, लगा दीजिए, ठीक। आंशिक भिन्न क्या होता है, आंशिक भिन्न वाले सवाल आप, मैंने आपको पढ़ा दिए हैं, अगर आपने उसको नहीं पढ़ा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर सीधा आप चैनल पर जाना, वहाँ पर आपको मिलेगा एक क्लास बारह chitra prakashan क्लास बारह का मैथ, ठीक। वहाँ पर उस नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें जब उसमें जब जाएंगे समाकलन में तो वहाँ पर समाकलन के आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे, ठीक। और यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा आ, मतलब आंशिक भिन्न जब इसको तोड़ेंगे तो हो जाएगा ए बटे में बी बन जाएगा और प्लस में हो जाएगा वी बटे में टू बी और प्लस में वन हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर करेंगे क्या, यहाँ पर तिर्यक गुणा कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा v plus में वन हो जाएगा और बराबर में जब इसको तिर्यक गुणा करेंगे तो जाएगा टू we हो जाएगा प्लस में वन हो जाएगा और प्लस में इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा वी वी हो जाएगा, ठीक। बाकी नीचे नीचे गुणा करेंगे, मतलब हर बराबर किया ना यहाँ पर, तो नीचे नीचे गुणा करेंगे तो नीचे नीचे वाला जब गुणा हो जाएगा तो इससे और ये वाला नीचे वाला कट जाएगा, ठीक। तो यानी सिर्फ इतना बचेगा। अब देखो यहाँ पर हमें सिर्फ ए और वी का वैल्यू चाहिए, अगर हमें पता चल जाए तो हम यहाँ पर इसका समाकलन कर देंगे, ठीक। तो ए और वी का वैल्यू निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर इसका हर बराबर किए हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि इसके बराबर जीरो मान लो, इसके बराबर जीरो मान लो, तो इसके बराबर जब जीरो मान लो तो यहाँ पर v बराबर जीरो हो जाएगा और जब इसके बराबर जीरो मानोगे तो ये हो जाएगा टू बी प्लस में वन बराबर जीरो, इसको इधर करेंगे तो माइनस का बन जाएगा टू बी माइनस वन हो जाएगा और v बराबर जाएगा माइनस का एक बटा दो, ठीक। तो यानी कि v बराबर माइनस का एक बटा दो। अब यानी कि हमें v के स्थान पर एक बार जीरो रखना है, एक बार माइनस का एक बटा दो रखना है, रख जब रख देंगे एक एक बार बारी बारी करके तो हमें a और v का वैल्यू पता चल जाएगा, ठीक। तो देखो जब हम लोग यानी कि v बराबर जीरो रखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो ये जीरो हो जाएगा पूरा, यहाँ पर रखेंगे तो जीरो और यहाँ पर ए का नाम ए हो जाएगा, बाकी ये हो जाएगा यहाँ पर v के स्थान पर जीरो रख देंगे, प्लस में वन हो जाएगा, बराबर में a और यहाँ पर भी a हो जाएगा, बाकी सब जीरो हो जाएगा, तो यानी a बराबर एक आ जाएगा, ठीक। और उसके बाद जब हम लोग v बराबर रखेंगे, v बराबर माइनस का एक बटा दो रखेंगे, तो यहाँ पर क्या है, v है माइनस का एक बटा दो प्लस में वन हो जाएगा बराबर में, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ए टू इंटू में माइनस का एक बटा दो और प्लस में वन हो जाएगा, प्लस में v और यहाँ पर जाएगा माइनस का एक बटा दो हो जाएगा, ठीक। बाकी देखो ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो एक में से एक घटाएंगे तो जीरो बन जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा ना। अब यहाँ पर दो ही करना, हम दो, दो में से एक घटाएंगे तो माइनस का सॉरी प्लस का एक बटा दो आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पर क्या है, माइनस का v बटे में दो है, तो ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो यानी v बराबर आ जाएगा माइनस का एक आ जाएगा, ठीक। तो यानी ये हमारा a और v का वैल्यू आ गया, तो हम लोग रख देंगे a और v के स्थान पर, ठीक। तो यहाँ पर हमारा सवाल था a बटे में v plus में v बटे में, और यहाँ पर हो गया था कितना, टू बी प्लस में वन था, और उसके बाद ये था डी बी बराबर में एक बटा यक्स और डी एक्स, ठीक। यहाँ पर आगे माइनस था, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो बाकी यहाँ पर ए के स्थान पर एक रखेंगे, बी के स्थान पर माइनस एक रखेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का एक बटे में वी हो जाएगा, ठीक, और ये हो जाएगा डी बी, और ये माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, बाकी इसके स्थान पर भी माइनस, तो माइनस माइनस हो जाएगा हमारा ये क्या प्लस बन जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा एक बटे में टू बी प्लस में वन और उसके बाद डी बी बन जाएगा बराबर का एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा। अब देखो इसका हम लोग समाकलन करेंगे, ठीक। बाकी इसके स्थान पर थोड़ा ध्यान देना, जब इसका हम लोग समाकलन करेंगे तो ये बन जाएगा हमारा, ऐसा करते हैं हम लोग यहाँ पर इसके स्थान पर मान भी सकते हैं टू बी प्लस में वन बराबर में टी मान लो, ठीक। टी मानेंगे हो जाएगा टू एक अन्ना टू और वी का हो जाएगा वन, ठीक। तो डी बी बराबर में डी टी बन जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा वन डी बी बटे में एक बटे में टू डी टी बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा मतलब देखो वन और डी बी इसके स्थान पर एक बटा टू डी बी रखेंगे, इसके स्थान पर टी रखेंगे, तो ये बन जाएगा हमारा आ, एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा बराबर में, ये बन जाएगा माइनस का एक बटे में वी और डी बी बन जाएगा, और ये हो जाएगा हमारा एक बटे में टी और डी टी बन जाएगा, ठीक, बराबर में वन बटा टू बी है, ठीक। उसके बाद में बस ये हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसका इसका हो जाएगा हमारा लॉग यक्स, ठीक, बराबर में इसका हो जाएगा माइनस का लॉग we बन जाएगा प्लस का एक बटे में टू और इसका हो जाएगा लॉग टी, टी का वैल्यू रखो तो टी का वैल्यू क्या है, है टी का वैल्यू टू बी प्लस में वन है और बस ये हो गया, और प्लस में लॉग सी ये कांस्टेंट जोड़ देंगे, ठीक। अब यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारा, v के स्थान पर हमें क्या रखना है, v के स्थान पर हमें y बटा यक्स रखना है, ठीक। कहाँ से, जहाँ से माना था ना y बराबर we x. अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, बन जाएगा लॉग यक्स बराबर में माइनस का लॉग और ये हो जाएगा y बटे में यक्स प्लस में वन बटे में टू और ये बन जाएगा टू वाई बटे में यक्स प्लस में वन हो जाएगा और प्लस में लॉग सी बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर बन जाएगा हमारा लॉग यक्स बराबर में माइनस का लॉग वाई बटे में यक्स प्लस में वन बटे में टू और यहाँ पर बन जाएगा लॉग, इसमें तिर्यक गुणा करेंगे तो जाएगा टू वाई प्लस में यक्स बटे में यक्स और प्लस में लॉग सी बन जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा लॉग यक्स बराबर में यहाँ पर हो जाएगा, देखो इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पर लॉग वाई और माइनस का लॉग एक्स, ऐसे करके लिख सकते हैं, प्लस में एक बटा दो और यहाँ पर जो लॉग है इसको एम मान लो, इसको एन मान लो। तो अभी जो सूत्र बताया था ना, यहाँ पर लॉग एम बटे एम एन होता तो क्या हो जाता है, माइनस में जाता है। तो लॉग यक्स प्लस में टू वाई लिखा है और उसके बाद माइनस का बन जाएगा हमारा ये लॉग यक्स बन जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में ये जो लॉग सी है ना, इसको इधर ले आएंगे हम लोग, तो माइनस का ये हो जाएगा हमारा माइनस का लॉग सी बन जाएगा, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर बन जाएगा हमारा माइनस का लॉग सी और यहाँ पर हो जाएगा लॉग यक्स बराबर में, यहाँ पर इसमें माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा माइनस का लॉग वाई और प्लस का लॉग यक्स बन जाएगा, बाकी वन बटे में टू बन जाएगा और ये बन जाएगा लॉग यक्स प्लस में टू वाई और उसके बाद इसमें अब यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा ये माइनस का वन बाई टू, उसके बाद ये हो जाएगा माइनस का one by two log x बन जाएगा, ठीक। देखो ये लॉग यक्स से ये लॉग यक्स कट जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, देखो अब हम लोग ऐसा करते हैं ना, ये माइनस का इधर इसको इधर भेज देते हैं, ठीक। तो ये हो जाएगा प्लस का, बाकी ये दोनों क्या हो जाएंगे भाग में। तो देखो यहाँ पर दोनों में मतलब हर बराबर है, तो इस टू को हम लोग इधर भेज देंगे, ठीक। तो ये बन जाएगा हमारा माइनस का लॉग सी प्लस में लॉग वाई हो जाएगा बराबर में, ये जो टू है जब इसको हम लोग इधर भेज देंगे तो ये टू बन जाएगा, ठीक। बाकी हो जाएगा इधर का माइनस का लॉग एक्स बचेगा और इधर हो जाएगा प्लस का लॉग यहाँ पर एक्स प्लस में टू वाई हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, आ, ये जो टू है ना यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इसका घात बन जाएगा, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका घात बन जाएगा, यानी ये स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। तो हो जाएगा माइनस का लॉग सी स्क्वायर और प्लस का यहाँ पर बन जाएगा लॉग वाई स्क्वायर, ठीक। और बाकी हो जाएगा यहाँ पर देखो ये प्लस में है ये माइनस में है, दोनों भाग में हो जाएंगे, तो ये बन जाएगा इधर लॉग यक्स प्लस में टू वाई और बटे में यक्स बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या बन जाएगा, देखो दोनों इधर इधर भी दोनों भाग में हो जाएंगे, तो ये बन जाएगा हमारा लॉग वाई स्क्वायर और बटे में यहाँ पर सी स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। और बराबर में बन जाएगा लॉग इधर हो जाएगा यक्स प्लस में टू वाई और बटे में हो जाएगा यक्स, ठीक। अब यहाँ पर लॉग से लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा वाई स्क्वायर बटे में सी स्क्वायर बराबर में यक्स प्लस में टू वाई बटे में यक्स बन जाएगा, ठीक। तो तिरिया गुणा कर देंगे तो यहाँ पर बन जाएगा यक्स वाई स्क्वायर बराबर में सी यक्स प्लस में टू वाई, ठीक। ये आपका आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। देखो यहाँ पर आपके जो बुक में है वो ये आंसर नहीं दे रहे हैं, ठीक। वहाँ पर जो आंसर दे रहे हैं, आपके बुक में जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर सी स्क्वायर यक्स बराबर में यहाँ पर आ रहा है आपका वाई स्क्वायर यक्स प्लस में टू वाई, ठीक। ऐसा कुछ करके आपके बुक में आंसर दे रहे हैं, ठीक। लेकिन ये आंसर गलत है, ठीक। अगर यही आंसर आप लाना चाहते हैं, ठीक, तो कैसे आएगा, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। देखो आपकी बुक में जो आंसर दिया गया है अगर आप उसको लाना चाहते हैं तो यहाँ पर ये जो है ना, ये इसको आपको माइनस में बना देना, ठीक। अगर ये माइनस में हो जाएगा तो फिर आपका जो मतलब बुक में आंसर आ रहा है तो आपका आ जाएगा, ठीक। लेकिन ये माइनस होगा कहाँ से, जब ये प्लस में है तो इसको माइनस में हम कहाँ से बना सकते हैं, ठीक। अगर इसको माइनस में कर देंगे तो आपका बुक में आंसर आ जाएगा, ठीक। लेकिन क्या मतलब, जब जैसा सवाल है वैसा ही तो सॉल्व करोगे, अपने मन से तो बना नहीं दोगे। तो यहाँ पर अगर माइनस आ जाए तो आ जाएगा आंसर, लेकिन यहाँ पर माइनस का कोई आ, कोई यहाँ पर दिक्कत ही नहीं। देखो क्योंकि यहाँ पर देखो ये प्लस में है, ये देखो यहाँ पर ये प्लस में है, तो ये माइनस कहाँ से हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए अब आपको हम अगला सवाल बताते हैं। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर तीन है। यहाँ पर हमें करना क्या है, यहाँ पर हमको इधर भेज देना है, dx को इधर भेज देना है, ठीक। तो ये बन जाएगा dy by D x बराबर में, देखो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इधर भेज देंगे, dx को इधर भेज दिया तो इसको जब इधर भेजेंगे तो बन जाएगा x का पावर तीन माइनस में three x x y square और ये हो जाएगा वाई क्यूब हो जाएगा माइनस का थ्री स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर वाई हो जाएगा, ठीक। ये हो जाएगा, देखो इसका भी घात तीन, इसका भी दो एक तीन हो जाएगा, ठीक। इसका भी दो एक तीन घात हो जाएगा, इसका भी घात तीन, तो सबका घात समान है इसलिए ये समघाती अवकल समीकरण है। तो इसलिए हम लोग इसको यहाँ पर करेंगे क्या, यहाँ पर माना y बराबर में we x मान लेंगे, जब इसका अवकलन करेंगे तो dy by D x बन जाएगा, बराबर में ये हो जाएगा v plus में x d b बटे में डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा v plus में डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा बराबर में। अब यहाँ पर क्या है, यक्स क्यूब है, यक्स क्यूब लिख दो, माइनस थ्री यक्स है, उसके बाद y के स्थान पर वी स्क्वायर यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि y के स्थान पर हम लोग we x रखेंगे, और यहाँ पर हो जाएगा वी क्यूब और यक्स क्यूब बन जाएगा, बाकी थ्री यक्स स्क्वायर और y के स्थान पर we x रखेंगे, ठीक। तो बाकी देखो यक्स स्क्वायर और यक्स मल्टीप्लाई होगा यहाँ पर, इसमें भी क्यूब बन जाएगा, इसमें भी क्यूब है, इसमें भी क्यूब है, इसमें, तो यानी कि यक्स क्यूब कामा ले लेंगे, ठीक। तो यहाँ पर बचेगा हमारा वन माइनस में थ्री और यहाँ पर वी स्क्वायर बचेगा, ठीक। उसके बाद बटे में यहाँ पर यक्स क्यूब कामा ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा हमारा वी क्यूब और उसके बाद माइनस में थ्री और वी इतना बचेगा, ठीक। तो बाकी इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर जाएगा v प्लस में x डी बी बटे में डी एक्स बराबर में one minus three v square बचेगा और बटे में बन जाएगा वी क्यूब माइनस में थ्री बी बन जाएगा, ठीक। इस v को हम, अब हम लोग इधर लाएंगे, ठीक। अब देखो हमें यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर इस v को हमको यहाँ पर भेज देना, ठीक। जब इधर भेज देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स डी बी बटे में डी एक्स बराबर में यहाँ पर हो जाएगा one minus three v square बटे में वी क्यूब माइनस में थ्री बी, और ये जब माइनस में इधर आ जाएगा तो इधर भी हो जाएगा, ठीक है। इसके नीचे एक मान लो और तिर्यक गुणा करके मतलब इसका हर बराबर कर लो। जब तिर्यक गुणा करेंगे तो हो जाएगा one minus three v square, क्योंकि एक से मल्टीप्लाई करेंगे वही आ जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ वाला माइनस लगाएंगे अब ये जब माइनस यहाँ पर लगा तो ये इस इन दोनों का चिन्ह बदल जाएगा जब इसको तिर्यक गुणा करेंगे। तो जब इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ये तीन का एक चार हो जाएगा, ठीक, मतलब इसका घात चार हो जाएगा। इसमें मल्टीप्लाई के मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस का और यहाँ पर हो जाएगा वी स्क्वायर, ठीक, और बटे में ये पूरा हो जाएगा हमारा v cube minus three v, ठीक, क्योंकि नीचे नीचे गुणा करेंगे वही चीज़ हो जाएगा। अब यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पर ये होगा कि इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा वन माइनस we का फोर, ठीक, और ये हो जाएगा हमारा यक्स डी बी बटे में डी एक्स बराबर में वन माइनस we का पावर फोर बटे में यहाँ पर हो जाएगा हमारा, ऐसा करो ना, यहाँ पर इसको ऐसे ही लिख दो, ठीक। अब यहाँ पर आ, ऐसा करना है ना कि इसको तिर्यक गुणा कर देना, ठीक, तिर्यक गुणा करके मतलब ये जो बी वाला पूरा है इसको आपको डी बी की तरफ कर देना है, बाकी यक्स और डी एक्स को इधर ले आओ, ठीक। तो यहाँ पर जब करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा जाकर ऊपर, तो ये हो जाएगा बटे में वन माइनस we का पावर फोर डी बी बन जाएगा, बराबर में एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक, दोनों तरफ समाकलन कर देंगे। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ से जो we cube से और यहाँ पर माइनस लगा ना, यहाँ से आपको अलग अलग कर देना। जब अलग अलग करेंगे तो हो जाएगा we cube बटे में वन माइनस we का पावर फोर डी बी बन जाएगा, उसके बाद माइनस यहाँ पर लगा है और यहाँ पर ये हो जाएगा थ्री we हो जाएगा और बटे में यहाँ पर हो जाएगा वन माइनस we और उसके बाद यहाँ पर ये जो यानी कि v का पावर फोर है इसको आप स्क्वायर करके स्क्वायर लिखो, ठीक, यानी we square square, ठीक, क्योंकि दो दूना चार हो जाएगा, बात वही पड़ेगा। यहाँ पर जाएगा डी बी और यहाँ पर क्या हो जाएगा बराबर का एक बटा यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब हम लोग करेंगे क्या, इसके स्थान पर टी मान लेंगे और इधर we square के स्थान पर टी मान लेंगे, ठीक, इसलिए यहाँ पर हमने कहा था कि इसको we square करना है, ठीक। यहाँ पर टी मानेंगे हम लोग, लेट का मतलब होता है माना वन माइनस we four और बराबर में हो जाएगा इस, इसको इसके स्थान पर टी मानेंगे तो यहाँ पर बन जाएगा हमारा इसका जीरो जाएगा अवकलन और इसका अवकलन करेंगे तो हो जाएगा माइनस का चार और वी का पावर थ्री हो जाएगा, डी बी बटे में डी टी बन जाएगा, ठीक। इसी तरीके से इधर हम लोग मान लेंगे माना we square बराबर में टी मान लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा टू बी डी बी बराबर में डी टी बन जाएगा, ठीक। यानी कि और दो को इधर ले आओ तो ये हो जाएगा डी बी बटे में डी टी बटे में टू हो जाएगा, ठीक, क्योंकि उधर गुणा में था इधर भाग में आ गया। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो जहाँ पर इस चार को इधर भेज दो पहले, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा we cube बटे में माइनस का एक बटे में चार डी टी बन जाएगा, ठीक, और ये डी बी भी लिख दो, उसके बाद बराबर में ये माइनस हो जाएगा। तो जहाँ पर v का पावर थ्री डी बी हो वहाँ पर हमें माइनस एक बटा चार डी टी रखना है और इधर जहाँ पर आपको v D B मिले वहाँ पर आपको डी टी बटे में टू लिखना है, ठीक। तो यहाँ पर देखो ये है we cube और डी बी, तो इसके स्थान में हमें क्या लिखना है, माइनस का एक बटा चार डी टी, ठीक। तो ये हो जाएगा माइनस का एक बटा चार कांस्टेंट, तो उसको बाहर और डी टी को अंदर, और उसके बाद हो जाएगा हमारा एक बटे में इसके स्थान टी माना तो यहाँ पर टी लिख देंगे सिंपल सा, ठीक। उसके उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, तीन कांस्टेंट है, इसको आगे निकालेंगे। बाकी देखो v बचेगा dv बचेगा, तो v और dv के स्थान पर हमें dt बटे में टू, तो बटे में टू जो कांस्टेंट है उसको आगे निकाल देंगे, dt को अंदर कर देंगे एक बटे में, और यहाँ पर हो जाएगा वन और यहाँ पर हो जाएगा माइनस, और इसके स्थान t माना तो यहाँ पर हो जाएगा t का स्क्वायर, ठीक। देखो we square के स्थान पर हमने t रख दिया, स्क्वायर लगा स्क्वायर लगा दिया, ठीक, ये बन गया, और बराबर हो जाएगा हमारा एक बटे में यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर होगा क्या, इसका सिंपल हम लोग अब समाकलन कर देंगे, ठीक। और समाकलन करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा, पहले यहाँ पर इसका इसका सूत्र समझ लो, ठीक। यहाँ पर इसको आप स्क्वायर बना दो तो ये बन जाएगा हमारा ए स्क्वायर माइनस, इसको मान लो कि ये आपका यक्स स्क्वायर है, ठीक। तो सूत्र क्या होता है, जब एक बटे में a square minus x square होता है, इसका समाकलन होता है, तो इसका सूत्र होता है कि एक बटे में टू और उसके बाद ए होता है, एक यहाँ पर टू ए होता है, उसके बाद होता है लॉग, फिर यहाँ पर होता है ए प्लस में यक्स बटे में ए माइनस में यक्स, ये होता है समाकलन, ठीक। तो यहाँ पर ए के स्थान पर हमारा क्या है, एक है, और यक्स के स्थान पर हमारा क्या है, टी है, ठीक। तो हम लोग इसका समाकलन करेंगे, हो जाएगा माइनस एक बटा चार, और ये बन जाएगा हमारा लॉग टी, और टी के स्थान देखो लॉग टी बन जाएगा, टी के स्थान पर हमें क्या रखना है, जो टी का वैल्यू था हमने माना था, ठीक, इसको रख दो, तो यहाँ पर जाएगा वन माइनस we का पावर फोर, और ये हो जाएगा माइनस थ्री बटे में टू, और उसके बाद में देखो ये हो जाएगा एक बटे में टू, और ए के स्थान पे यहाँ पर एक है तो एक हो जाएगा, ठीक। उसके बाद बन जाएगा हमारा लॉग, फिर हो जाएगा वन, और उसके बाद प्लस में टी बन जाएगा, और बटे में वन माइनस टी बन जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। और बराबर में इधर बन जाएगा लॉग यक्स, यानी इसका समाकलन हो जाएगा, और प्लस में लॉग सी हम लोग कांस्टेंट जोड़ देंगे, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन माइनस एक बटे में वी, और यहाँ पर जाएगा देखो वी का वैल्यू पता है ना, v का वैल्यू वाई बराबर क्या है, we x है, तो यहाँ से v का वैल्यू y बटा एक्स आ जाएगा, ठीक। तो हमारा v का वैल्यू यहाँ पर रख दो तो यहाँ पर हो जाएगा y का पावर फोर और बटे में x का पावर फोर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस और यहाँ पर जाएगा तीन, यानी दो दूना चार हो जाएगा, ठीक, तो जाएगा तीन बटे चार, और इसके बाद लॉग हो जाएगा। इधर हम लोग t का वैल्यू जो रखें तो t इधर हमने यहाँ पर क्या माना था, मतलब इसके स्थान ये देखो माना था, तो t बराबर इधर माना था we square, तो यहाँ पर हमें लिखना है वन प्लस में we square बटे में वन माइनस में t है, तो t के स्थान में we square रखेंगे, we square बन जाएगा, और बराबर का लॉग यक्स है प्लस में लॉग सी हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर होगा क्या, अब यहाँ पर सिंपल सा हम लोग यहाँ पर माइनस कामा ले लो, ठीक, माइनस कामा लेकर आप इधर भेज दो, ठीक, या फिर पड़ा रहने, पड़ा रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब बस आपको माइनस ऐसा करना है, माइनस इसको हम लोग इधर भेज देते हैं, ठीक। अगर नहीं करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखो यहाँ पर हमें करना क्या, इसको हर बराबर कर लेना है, ठीक, और यहाँ पर भी v का मान हमें रखना है y, y बटे में x, ठीक, तो इसको हमें हर बराबर कर लेना है, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक, माइनस कामा लेकर हम लोग डायरेक्ट इधर भेज देंगे तो ये दोनों माइनस में बन जाएंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा एक बटे में चार लॉग, और यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यक्स का पावर फोर हो जाएगा माइनस वाई का पावर फोर हो जाएगा और बटे में यक्स का पावर फोर हो जाएगा, ठीक, ये हो गया।
और माइनस तीन बटे में चार और ये हो जाएगा लॉग, इसके स्थान पर लिखेंगे तो वन प्लस में वाई स्क्वायर बटे में यक्स स्क्वायर हो जाएगा और बटे में यहाँ पर हो जाएगा हमारा वन माइनस में वाई स्क्वायर बटे में यक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। और ये हो जाएगा बराबर का माइनस का लॉग यक्स माइनस का लॉग सी बन जाएगा, ठीक। देखो ये हमारा सवाल है, है ना। अब हमें इसको सॉल्व कैसे करना है, तो देखो यहाँ पर ऐसा करना है ना, सबसे पहले यहाँ पर तिर्यक गुणा करके इसका भी हर बराबर कर लो, ठीक। तो इसके बाद फिर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर जाएगा एक बटा चार, उसके बाद हो जाएगा लॉग, यहाँ पर हो जाएगा एक्स का पावर फोर माइनस में वाई का पावर फोर बटे में एक्स का पावर फोर, ठीक। उसके बाद हो जाएगा प्लस में तीन बटा चार हो जाएगा, लॉग हो जाएगा। अब यहाँ पर जब तिर्यक गुणा करेंगे, यहाँ पर हर बराबर करेंगे तो बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर बन जाएगा और बटे में एक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक। बटे में यहाँ पर तिर्यक गुणा करेंगे तो हो जाएगा एक्स का पावर एक्स स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर बटे में एक्स स्क्वायर, ठीक। और उसके बाद बराबर में माइनस का लॉग यक्स बन जाएगा और माइनस का लॉग सी बन जाएगा, ठीक। अब देखो ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखो जब लॉग के आगे कुछ भी लिखा होता है वो क्या होता है, उसका घात बन जाता है, ठीक। और यहाँ पर देखो ये भी उठकर यहाँ पर इसका घात बन जाएगा, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिर ये ये हो जाएगा हमारा लॉग और उसके बाद में वाई का पावर फोर माइनस वाई एक्स का पावर फोर और एक्स का पावर फोर बन जाएगा, इसका घात एक बटा चार बन जाएगा और प्लस में इधर बन जाएगा हमारा लॉग यक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर बटे में आ, बटे में यक्स का पावर माइनस दो वाई और इसका पावर तीन बटा चार बन जाएगा, ठीक। बराबर में माइनस लॉग यक्स माइनस में लॉग सी बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर होगा क्या, तो दोनों प्लस में है तो दोनों मल्टीप्लाई में हो जाएंगे, ठीक। अब दोनों प्लस में मतलब मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो ये बन जाएगा हमारा लॉग और उसके बाद में ये बन जाएगा एक्स का पावर फोर माइनस वाई का पावर फोर और इसका घात कितना है एक बटे में चार है, ठीक। और उसके बाद इंटू में इसको लिखेंगे तो हो जाएगा यक्स का पावर फोर प्लस में नहीं यक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर और इसका घात है तीन बटे में चार है, ठीक। उसके बाद बटा लगाएंगे, यानी गुणा क्या होता है, ऊपर ऊपर गुणा नीचे नीचे गुणा होता है, तो इसको इससे मल्टीप्लाई अब करेंगे तो इसका पावर चार हो जाएगा। और यहाँ पर देखो इसका भी घात यहाँ पर जो लगा है इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे एक बटा चार से, और इसी तरीके से इधर भी हो जाएगा, तो हो जाएगा x square minus y square और इसका घात कितना है तीन बटे में चार है, ठीक, सिंपल सी। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस का लॉग यक्स और माइनस का लॉग सी बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखो ये चार से ये चार कट जाएगा, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको यक्स स्क्वायर का स्क्वायर बना दो, इसको वाई स्क्वायर का स्क्वायर बना दो, ठीक। तो ये बन जाएगा a square minus b square वाला सूत्र बन जाएगा, एक बार प्लस में एक बार माइनस में हो जाएगा, ठीक। तो ये अब हमारा क्या हो जाएगा, तो ये बन जाएगा हमारा log x square minus y square और इसका घात एक बटा चार। अब देखो एक बार मतलब ये स्क्वायर के स्क्वायर जब करेंगे तो समझ रहे हो ना, जैसे कि a square minus b square वाला सूत्र क्या होता है, एक बार जुड़ जाता है एक बार घट जाता है, ठीक। ए प्लस में भी एक माइनस में ए माइनस में भी हो जाता है, ठीक। हम तो लोग यहाँ पर घटा दिए हाँ दूसरे ब्रैकेट बन जाएगा y square minus x square और इसका घात एक बटा चार बन जाएगा, ठीक। और इंटू में यक्स का यक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इसका घात तीन बटा चार है और बटे में यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा सिर्फ यहाँ पर यक्स बचेगा, यक्स का घात एक हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा x square minus y square. और देखो इसका घात देखो तीन बटा चार को हम क्या लिख सकते हैं, तीन बटा चार को हम ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे कि हम लिख दें एक बटा चार और प्लस में दो बटा चार लिख दें, ठीक। तो बात वही है कि दोनों घर बराबर है तो दो एक तीन हो जाएगा तो तीन बटा चार हो जाएगा। तो कहने का मतलब है हम ऐसे भी लिख सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एक बटे में चार इंटू में फिर x square minus y square इसका घात लिख देंगे दो बटा चार, ठीक, क्योंकि गुणा में घातें जुड़ जुड़ जाती हैं तो जोड़ेंगे तो इसका घात जो है इसका घात बन जाएगा, यही चीज़ हो जाएगा, ठीक। इस चीज़ को हमने ऐसे करके लिख दिया, ठीक, ताकि इससे ये देखो कैंसिल हो जाए, ठीक है ना। अब यहाँ पर इसको लिख देना, थोड़ा यहाँ पर जगह नहीं है, लॉग एक्स माइनस में लॉग सी, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा हमारा लॉग, उसके बाद में देखो इन ये क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर यहाँ और थोड़ा ध्यान देना ये प्लस में रहेगा, ठीक, क्योंकि एक बार देखो यहाँ पर जब स्क्वायर के स्क्वायर होगा तो एक बार जुड़ जाएगा तो एक बार घट जाएगा, तो इधर घट गया तो इधर जुड़ गया, ठीक होता है ना। ये देखो ये सूत्र ए माइनस में बी और ए प्लस में बी होता है, ठीक, तो ये प्लस में रहेगा। तो देखो इन दोनों को, इन दोनों का अब देखो दोनों का मतलब जो आधार है वो सेम है, इनका घात भी जुड़ जाएगा, अब ठीक, गुणा गुणा में जुड़ जाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा, देखो इसका दोनों का देखो यहाँ पर हर बराबर है, तो जब जुड़ेगा तो चार तीन एक चार, तो यानी चार बटा चार का मतलब चार से चार कट जाएगा, यानी सिंपल सा एक आ जाएगा, ठीक। तो यानी यक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर इसका घात कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक, बटे में यहाँ पर हो जाएगा यक्स और यहाँ पर बचेगा x square minus y square का घात दो बटा चार को काटेंगे, दो एक नम दो, दो दूना चार, यानी वन बटा टू बन जाएगा, ठीक, समझ रहे हो ना। और बराबर में लॉग यक्स, ये इसको देखो, देखो यहाँ पर माइनस जब कामा ले लेंगे तो ये दोनों प्लस में हो जाएंगे, दोनों प्लस में जाएंगे और आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ठीक, तो जाएगा सी एक्स, ठीक। या फिर एक काम करो, यहाँ पर ये एक्स है ना, इसको डिलीट कर दो, ठीक, ऐसा करते हैं ना, ये यहाँ पर इधर देखो, इधर क्या है लॉग एक्स माइनस में है, इसको इधर भेज देंगे तो ये बराबर किस पार हो जाएगा, प्लस का लॉग एक्स बन जाएगा, ठीक। और इधर क्या बचेगा फिर, माइनस का सिर्फ लॉग सी बचेगा, ठीक। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करना है, देखो ये बन जाएगा हमारा लॉग, वैसे भी कर सकते हो, ठीक, कोई बात नहीं, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर और बटे में यहाँ पर बन जाएगा हमारा यक्स और x square minus y square, इसका घात हो जाएगा एक बटे में टू और बराबर में क्या हो जाएगा, बराबर में नहीं होगा, मल्टीप्लाई में देखो दोनों प्लस में हो गए, अब लॉग वाला ये भी लॉग वाला ये भी प्लस में हो गया तो मल्टीप्लाई में यक्स हो जाएगा, ठीक, और बराबर में इस बड़े ब्रैकेट को अब यहाँ पर लगा दो, ठीक, और बराबर में ये देखो यहाँ पर एक गुणे में मान सकते हैं तो ये इसका सी का घात बन जाएगा, तो घात बन जाएगा तो ये हो जाएगा सी का घात कितना हो जाएगा, माइनस इनवर्स बन जाएगा, ठीक। इसका मतलब हुआ कि सी का जो घात एक है इसको नीचे लाओगे, बटा के नीचे लाओगे तो इस प्लस में बन जाएगा, सी का घात एक बन जाएगा, ऐसे हो जाएगा ना, तो बन जाएगा एक बटे में सी, समझ रहे हो ना।
ये यक्स से यक्स कट जाएगा, इसलिए मैंने लॉग एक्स को कहा कि इधर भेज दो, ठीक, ताकि कट जाए। अब यहाँ पर देखो लॉग से लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो लॉग से लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा यक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर और बटे में यक्स स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर, इसका घात है एक बटे में टू बराबर में एक बटे में सी। अब तिर्यक मल्टीप्लाई कर दो, बस आंसर आ गया। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, जब तिर्यक गुणा करेंगे तो ये बन जाएगा सी और यक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, ठीक, और बराबर में इसको जब इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक करना में एक ही हो जाता है, तो बन जाएगा x square minus y square, इसका घात कितना बन जाएगा वन बाई टू, ठीक। अब दोनों तरफ हम लोग स्क्वायरिंग करेंगे, मतलब वर्ग कर देंगे। जब दोनों तरफ वर्ग कर देंगे तो यहाँ पर दो से दो मल्टीप्लाई हो जाएगा, बाकी यहाँ पर स्क्वायर लग जाएगा, यहाँ पर स्क्वायर, ठीक। तो ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर वर्ग कर दिया, ठीक। तो यहाँ पर ये बन जाएगा हमारा सी स्क्वायर और यक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर और बराबर में क्या हो जाएगा x square minus y square इधर बन जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर जो सी स्क्वायर है इसके स्थान पर आप सी लिख दो सिर्फ, ठीक। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो बन जाएगा सी और यक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, इसका यहाँ पर स्क्वायर लगा दो, ठीक। ये हो जाएगा स्क्वायर बराबर में और ये बन जाएगा हमारा यक्स स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर, ठीक। और ये हमारा मतलब आंसर हो गया। और यहाँ पर आप, आप बता भी देना जहाँ पर ये जो सी लिखा है इस सी का वैल्यू क्या है, सी स्क्वायर है, मतलब हमने सी स्क्वायर के स्थान पर सी लिख दिया है, ठीक। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए आपको मैं अगला सवाल बताता हूँ। तो देखो ये हमारा सवाल नंबर यहाँ पर चार है, ठीक। अभी देखो यहाँ पर करना क्या है, सिंपल सा ये माइनस में इसको इधर भेज देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर और वाई हो जाएगा D Y by D x हो जाएगा, यक्स क्यूब हो जाएगा प्लस में वाई क्यूब हो जाएगा और ये डी वाई हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसको इधर भेज देंगे, डी एक्स को इधर भेज देंगे, तो ये बन जाएगा हमारा D Y by D x बन जाएगा और ये बन जाएगा हमारा यक्स स्क्वायर वाई बटे में यक्स क्यूब और प्लस में वाई क्यूब बन जाएगा, ठीक। अब देखो सिंपल से हमें बार बार ये आपको जाहिर कराने की जरूरत नहीं है कि ये आ, मतलब होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है, क्योंकि ये चैप्टर में सभी सवाल होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन पर ही आधारित है, ठीक। तो सब वही सवाल है मतलब। और, और यहाँ पर हमें करना क्या है, अब यहाँ पर हो जाएगा y बराबर we x बन जाएगा और सीधा से इसका हम लोग जब यहाँ पर अवकलन कर देंगे तो हो जाएगा v plus में यक्स डी वी बटे में डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके स्थान पर हम लोग रख देंगे, यहाँ पर लिख देना माना। अब यहाँ पर इसके स्थान पर रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा v plus में यक्स डी वी बटे में डी एक्स बन जाएगा, बराबर में यहाँ पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर और y के स्थान में we x रखेंगे, ठीक। और बटे में यहाँ पर बन जाएगा यक्स क्यूब और प्लस में y के स्थान पर रखेंगे तो हो जाएगा we cube और यक्स क्यूब बन जाएगा, ठीक। और यक्स यहाँ पर देखो इसका भी घात एक, इसका घात मतलब दो, इसका घात एक है, यानी इस यक्स का घात एक है, तो यहाँ पर एक्स का घात ऊपर जो बन जाएगा तीन बन जाएगा, ठीक। तो ये बन जाएगा हमारा we x cube और बटे में यक्स क्यूब कामा ले लेंगे क्योंकि दोनों में कामा मिल रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा वन और प्लस में we cube बन जाएगा, ठीक। तो ये इससे ये कैंसिल हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, इस v को इधर भेज देंगे, ठीक, सिंपल सा। तो बन जाएगा यक्स डी वी बटे में डी एक्स बराबर में इधर v है और बटे में वन प्लस में we cube है और माइनस का v बन जाएगा, ठीक। तिर्यक गुणा करके इसका हर बराबर करेंगे तो जाएगा v और माइनस में अब यहाँ पर माइनस लगा, सब चिन्ह बदल जाएंगे तो जाएगा वन और यहाँ पर वी बन जाएगा, ठीक है, वी बन जाएगा और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा वी का पावर फोर और बटे में वन प्लस में we cube बन जाएगा, ये वी से we cancel हो जाएगा तो यहाँ पर सिर्फ we cube बचेगा माइनस का, ठीक। अब हम लोग इसको तिर्यक करके इधर भेज देंगे तो हो जाएगा we cube बटे में वी का पावर फोर हो जाएगा, ठीक, माइनस का, और डी बी बराबर में इधर बन जाएगा एक बटा एक्स डी एक्स, ठीक, इधर भी समाकलन कर दो। तो अब यहाँ पर क्या बन जाएगा, अब देखो हम लोग यहाँ पर इसको अलग अलग करेंगे, ठीक, इस प्लस वाले चिन्ह से इसको अलग अलग करेंगे, इस माइनस को इधर भेज दो, ठीक, सिंपल सही बन जाएगा हमारा, यहाँ पर मतलब बन जाएगा एक बटे में v का पावर फोर बन जाएगा और डी बी बन जाएगा और प्लस में v का पावर थ्री बटे में v का पावर फोर बन जाएगा और ये बन जाएगा डी बी और बराबर में माइनस का एक बटे में यक्स डी एक्स बन जाएगा, ठीक। इस तीन से इसको काट देंगे तो यहाँ पर एक बटा सिर्फ वी बचेगा और यहाँ पर बन जाएगा हमारा v का पावर फोर। अब देखो v का पावर फोर को इसको ऊपर ले जाएंगे तो v का पावर माइनस का फोर बन जाएगा, डी बी बन जाएगा और यहाँ पर प्लस बन जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा एक बटा we D B और बराबर में हो जाएगा माइनस का एक बटा यक्स और डी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर इसको जब हम लोग मतलब जब यहाँ पर इसका समाकलन करेंगे तो इसका समाकलन हो जाएगा माइन, देखो यहाँ पर इस माइनस के चार चार में हम क्या करेंगे, प्लस में एक जोड़ देंगे, बटे में माइनस चार प्लस में एक कर देंगे, ठीक, और प्लस में ये बन जाएगा लॉग we और बराबर में लॉग यक्स बन जाएगा और प्लस में सी कांस्टेंट जोड़ देंगे, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा देखो इसमें से इसको घटाएंगे तो माइनस का तीन हो जाएगा और इसका भी घात माइनस का तीन हो जाएगा तो इसको नीचे लाएंगे तो प्लस का बन जाएगा, ठीक, ये कुल मिलाकर बन जाएगा माइनस का थ्री और we cube बन जाएगा, ठीक, और प्लस में ये बन जाएगा लॉग और वाई के स्थान पर, सॉरी we के स्थान पर लिखेंगे हम लोग यहाँ पर वाई बटा यक्स, ठीक, बराबर में माइनस का लॉग यक्स प्लस में सी बन जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर भी हम लोग रखेंगे यानी कि वी के स्थान पर रखेंगे वाई बटे में यक्स, ठीक, तो ये क्या बन जाएगा, ये सिंपल सा हमारा बन जाएगा माइनस का एक बटे में थ्री और ये हो जाएगा वाई क्यूब बटे में यक्स क्यूब बन जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में ये बन जाएगा लॉग वाई बटे में यक्स बन जाएगा बराबर का माइनस का लॉग यक्स प्लस में सी बन जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर बटा के नीचे बटा है तो ये यक्स क्यूब पलट जाएगा, सबसे ऊपर हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर हम करेंगे क्या, यहाँ पर हो जाएगा हमारा माइनस एक्स क्यूब बटे में थ्री वाई क्यूब हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस का। अब यहाँ पर जब लॉग एम बटे में एन होता है तो क्या बन जाता है, माइनस में बन जाते हैं, यहाँ पर एम लिख दिया वाई है, ठीक, और यहाँ बन जाएगा लॉग यक्स और बराबर में माइनस का लॉग यक्स प्लस में सी, तो ये माइनस का लॉग यक्स इधर भी माइनस का लॉग यक्स दोनों मतलब सेम है तो यहाँ पर कट जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या बचेगा, अब सिंपल सा ये प्लस में है और ये माइनस में है तो इसको आगे कर दो, इसको पीछे कर दो, बस हमारा आंसर हो गया। तो बन जाएगा लॉग वाई माइनस में यक्स क्यूब बटे में थ्री वाई क्यूब और बराबर में सी, ये हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए आपको हम अगला सवाल बताते हैं।
देखो यहाँ पर भी हमें इस सवाल में भी हमें सीधा y बराबर में we x लिखना है, क्योंकि यहाँ पर dy by D x के रूप में सवाल खुद ही लिखा है, ठीक। तो हो जाएगा हमारा डी वाई बटे में डी एक्स बराबर में v प्लस में यक्स डी बी बटे में डी एक्स बन जाएगा इसका अवकलन। इसको यहाँ पर रखेंगे तो हो जाएगा v प्लस में यक्स डी बी बटे में डी एक्स और बराबर में यहाँ पर y है तो y के स्थान we x रखेंगे बटे में क्या है यक्स है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा लॉग और अंदर में y है तो we x बटे में यक्स हो जाएगा और प्लस में एक बन जाएगा, ठीक। देखो ये यक्स से यक्स का कैंसिल और ये यक्स से यक्स कैंसिल, ठीक। तो यहाँ पर बन जाएगा v प्लस में यक्स डी बी बटे में डी एक्स बराबर में ये बन जाएगा हमारा सिंपल सा v और उसके बाद अंदर बन जाएगा लॉग v और प्लस में वन हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर जब इस v से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा v लॉग v और प्लस में ये v बन जाएगा, ठीक। इसमें जब गुणा होगा, अब देखो ये इधर v है, इधर भी v है, दोनों का सेम चिन्ह है और वही चीज़ है तो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो बचेगा वो सिर्फ v लॉग v बचेगा। अब v लॉग v को हम लोग इधर भेज देंगे और बाकी x dx को इधर भेज देंगे। तो ये देखो इधर आ जाएगा भाग में, ठीक, एक बट्टा में यहाँ पर यहाँ पर मल्टीप्लाई में एक मान सकते हो, तो ये आ जाएगा इधर भाग में, तो हो जाएगा v लॉग v हो जाएगा और dv बन जाएगा, इधर हो जाएगा एक बट्टा x dx बन जाएगा, दोनों तरफ समाकलन कर देंगे। समझ रहे हो ना यहाँ पर क्या हुआ, देखो ये कट गया तो इसको गुणा में एक मान सकते हो, तो बाकी एक को छोड़कर इसको इधर ले आओगे तो भाग में हो जाएगा, और इधर देखो ये dx इधर मल्टीप्लाई करेंगे और x इधर गुणा में इधर जाएगा भाग में, ठीक वही चीज़ हो गया जैसे हर सवाल में होता है। अब यहाँ पर क्या करना हमें मान लेना, माना हम क्या करेंगे, माना लिखो या लेट लिखो, यहाँ पर लॉग v है ना, इसके स्थान पर मान लो t, तो यहाँ पर बन जाएगा एक बटे में v d v बटे में बराबर में dt बन जाएगा, ठीक। देखो एक बटा v d v यानी इसके और इसके स्थान पर मान लो मतलब dt लिख दो, बाकी इसके स्थान पर टी माना तो टी लिख दो, ठीक। ये बन जाएगा सिंपल सा एक बटे में टी और dt बन जाएगा बराबर में एक बटे में यक्स डी एक्स बन जाएगा। तो एक बट लॉग टी बन जाएगा, टी का वैल्यू क्या है लॉग v है, तो v लिख दो बराबर में ये बन जाएगा लॉग यक्स बन जाएगा, और यहाँ पर एक लॉग सी कांस्टेंट जोड़ दो, ठीक। तो ये बन जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर क्या बन जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका लॉग लॉग और v के स्थान पर y बटा एक्स बन जाएगा और बराबर में ये दोनों प्लस में है तो हो जाएगा लॉग सी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर इस लॉग से लॉग ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक, ये इस लॉग से लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर जो बचेगा वो यहाँ पर बचेगा, जस्ट वन सेकेंड, ये बन जाएगा यहाँ पर y बटे में लॉग y बटे में x बराबर में सी एक्स बन जाएगा, ठीक। अब इस लॉग को हम लोग जब इधर भेजेंगे तो इधर ये बन जाएगा e का घात, ये जो बन, लिखा है ना यहाँ पर e का घात बन जाएगा, ठीक, जब लॉग को इधर भेज देंगे।
क्योंकि लॉग में ई ये यहाँ पर होता है ना, यहाँ पर होता है, तो इस लॉग को जब इधर इधर भेजेंगे तो ये ई का घात बन जाए, तो यहाँ यानी कि ये बन जाएगा वाई बटे में ई का घात सी एक्स, यक्स को इधर भेजेंगे तो ये वाई बराबर हो जाएगा यक्स ई का पावर सी एक्स, ठीक, ये हमारा आंसर जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। अब देखो इसके बाद जो सवाल होगा वो सवाल नंबर छः और सवाल नंबर सात, बस दो ही सवाल बचे हैं, आ, तो इसके बाद चैप्टर समाप्त हो जाएगा। तो इसके इन इन दोनों सवालों को हम लोग पढ़ेंगे अब अगले वीडियो में। सो आई होप आप समझ गए होंगे। फिर इस चैप्टर को समाप्त होने के बाद हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 9.7 को, ठीक। तो यहाँ पर आपके मतलब प्रश्नावली 9.6 में जो सवाल थे वो सात ही सवाल थे, तो पांच सवाल तो हम लोगों ने पढ़ लिया, अब दो सवाल बचे हैं, सवाल नंबर छः सात, इसको हम लोग पढ़ेंगे अगले वीडियो में। आई होप आप समझ गए होंगे। सो अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर डेली इस तरह के एजुकेशनल वीडियो मिलते रहते हैं। आप लोग वीडियो को देख तो लेते हो लेकिन ना तो लाइक करते हो ना तो सब्सक्राइब करते हो, ठीक। तो इसलिए आप लोग लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर लिया करो। और अगर आपके पास कोई भी क्वेरी होता है, कुछ भी बोलना होता है, पूछना होता है, तो आप आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं, या फिर दूसरा तरीका है कि आप इंस्टाग्राम पर जाना, वहाँ पर आप हमें वहाँ पर लिखना टॉपिक नॉलेज, तो वहाँ पर आपको मेरे चैनल का आईडी मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप हमें फॉलो कर लेना अगर आपने फॉलो नहीं किया है, या फिर जिन्होंने भी अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो कर लें। और वहाँ पर एक ऑप्शन होता है मैसेज का, तो आप वहाँ पर हमें डायरेक्ट मैसेज करके भी आप हमें बता सकते हैं। आई होप आप समझ गए होंगे। सो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see again in next video.